फैसिनेटिंग मॉर्निंग डियर्स फाइव मिनेट के मिस्ट्री में आपका फिर आज सुवह सुवह स्वागत है व्यास एडिफिकेशन कोटा की ओर से मैं शेशिर मित्तल आज आपके लिए लेकर आया हूँ एक बहुत ही प्रसिद बहुत असाधरन और शायद हर रियक्शन में आने वाला रियेजन्ट जी हाँ औरगनिक रियेजन्ट्स की श्रंकला में आज हम बात कर रहे है ग्रिगनार्ट रियेजन्ट की बंतक कैसे है बच्चोंने औरगनिक की रियेजन्स पढ़त हैं पर देखे कभी नहीं होते हैं वैसे और्गनिक में बहुत कुछ दर्शनी है और भव्वे कम होता है क्यों? क्योंकि अट टाइम्स कलरले सिल्यूशन होते है क्यों फील कमाती है पर ग्रिगनाड रियजेंट बंता कैसे है खास क्या है इसमें? प्रिप्रेशन आपके लिए लाएं तो आएए देखते हैं इसको बंता किस्से है? अगर आपके पास है कोई अलकाइल हैलाइड अलकाइल या अराइल हैलाइड और आप भी देखिए क्या कर रहे हैं? मैगनीशियम के साथ उसका रियाक्शन कराया जा रहा है यह जो टुकड़े दिख रहे हैं आपको यह टुकड़े और किसी के नहीं मैगनीशियम के हैं बीच में अफकोस टरर है हलकाए जो लिक्विड डाला था वो क्या था? ड्राइ इथर ड्राइ इथर किसलिए? सॉल्वेंट के तौर पर और फिर ब्रोमो बेंजीन अरायल हैलाइड हमने इसमेक मिलाया है और जैसे जैसे इसको स्टर किया जाता है बून बून करके थोड़ी एक्स्ट्रा सॉल्वेंट बाद में मिट अपकाया जाता है रियजेंट क्यों? एक साथ सारा का सारा रियजेंट बिला दो रियाक्शन भयंकरता शुरू हो जाता है खुब सारी हीट निकलती है आग लग जाती है उससे बसने के लिए लोग डरते डरते धीमे दीमे उसका रियाक्शन कराते हैं आप देखिए इसको आपने मिला दिया अब इसको चैन से पड़ा रहने दीजे हलक के बुल्बुले उट रहे हैं ये रियाक्शन करतो रहा है लेकिन लग बग आदा पॉन घंटा लगता है इसको और देखिए इस तरह से होने लगता है मगनीशन रियाक्शन करकर के घुल्ले लगता है और बनता है ग्रगनार रियजेंट आर एमजी एक्स अच्छा कैसे बनता है ये आपने देख तो लिया एक बार आँकों से उदेखिए बुल्बुले उट रहे हैं क्यों कि हीट निकल रही थी फ्रीजिंग मिक्स्चर में भी इसको दबा दिया जाता है ताकि इसमें आख न लग जाए पर एक बन जब बन गया है तो आई ये फड़ा फड़ा इसकी प्रापटीज देखते हैं तो सबसे पहले देखिए आर एक्स अलकायल हैलाइड या अरायल हैलाइड मागनीशियम से रियाक करता है ड्राइ एथर सॉल्वेंट के उपस्तित में बनाता है आर एमजी एक्स जो कि आपका है चर परचित और बहुत ही मशूर ग्रिगनार्ड रिएचेंट इसमें आर के उपर माइनस चार्ज है प्लीस नोट र के उपर माइनस है X के उपर माइनस है और मैन्शिम के उपर लस टु है तो R comes with माइनस वन फॉर्मल चार्ज फॉर्मल चार्ज मतलब सचमेश मैं माइनस वन नहीं होता लगबग 35 परसेंट आए निक होता है लेकिन इतना होने पर भी carbon पागल हो जोता है क्यों वो बहुत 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 ही strong base का काम करता है fourth property है इसकी फिर इसके रावा और कुछ जी हाँ अगर इसके reactions देखें वैसे तो बड़े important reactions हैं बचे confused रहते हैं कई बहुत बहुत अच्छी चीज़ बता रहा हूँ आप ग्यान दीजिए कोई भी hydrogen atom यह चीन लेता है कैसे H plus के तो आप चीन लेता है शर्त यह है कि वो hydrogen atom periodic table के groups 15, 16 या 17 से जुड़ा हुआ होना चाहिए मतलब अगर आपके पास है F, C, L, B, R, I और इनके साथ H जुड़ा है इस तरह से या अगर आपके पास है O, S, C, T, E और इनके साथ जुड़ा हुआ है H अच्छा लेकिन यह कोई molecule तो नहीं है ना सही अब यहाँ पर आप H लगा सकते थे, यहाँ आप R लगा सकते हैं या कोई भी चीज लगा सकते, कोई भी group लगा हो यहाँ पे किसी भी group में OH है, किसी भी group में S, H है, C, T, E, H है सबसे H प्लस छीन लेका गरिगनाड और H प्लस निकलेगा HOH से H+, निकल गया, बनेगा OH-, और Grignard अपने आप H+, खा जाएगा, क्यों? वो बहुत ही पारफुल Lewis-Base है, वो लोन पर डोनेट करता है, और लोन पर डोनेट करके दूसरों से H+, एक्सेट कर लेता है, ये टिपिकल रियक्शन है, Grignard का, आसेट बेस रियक्शन, और भी रियक एक्शाम में इस तरह के कुशन भी आयते हैं, जैसे Methyl Magnesium Bromide, ये क्या है? ये Grignard reagent है, जिसमें CS3-, पानी डाल देंगे तो क्या होगा? पानी से इस पर नोच लेगा, CS3 से जुड़ जाएगा H, बन जाएगी Methane, Gober Gas, जो अकसर दिमाग में भली होती है, और बन जाएगा CH3, CH2, O, D, ये D कहां से आ गया? Deuterium कहां से आ गयी? Hydrogen जैसी ही है, Isotope है, आप इसे H ही माने, H+, ऐसे ही D+, नोच लिया जाएगा, बनेगा CH3, CH2, D, अरे वाह, Deutero Substituted Ethane, जी हाँ, और CH3, CH2, O- बच गया है, यहाँ पे, यह बच गई है, उसके अलावा, साथ में बच गया BR-, वो आनन मनाते वें, यहीं पड़े रहेंगे, यहाँ रखिए, HOH, ROH, ऐसे ही अगर SH होता, थायॉल, कि इससे रियाक कर सकता है, यह S+, खीच सकता है, मिल जाएगा आपको, मिल जाएगी Benzine, प्लस, जो थायॉल था, उससे मिल जाएगा S-, और अफ कोर्स, MG2+, और BR-, को नहीं रियक्शन आपको लग सकता है, पर कंसेट बहुत ही सिंपल है, जो मैंने आपको परवजाय था, फड़ा-फड़ दो रियक्शन और देखे, अपना काम करते हैं, पांच मिनट लग बखसमाप दो चुके हैं अपने, NH2 ग्रुप से, अमीन से भी H+, ले सकता है, जी लास्ट जिसमें बोरॉन से चुड़ी है हाइडरोजन, अगर बोरॉन से चुड़ी है, बोरॉन ग्रुप 13 का है, 15, 16, 17 का नहीं है, क्या होगा, डाइबोरेन एलेक्टरॉन डेफिशिंट है, अलग तरह का कमपाउंड है, आपको याद हो, तो अच्छा है, नहीं तो मैं ब CH3, BH3 माइनस, अच्छा, और साथ में, और साथ में वह MTBR तो पड़ा हुआ है, यह रियक्शन अलग कुछ है, जी हाँ, यह हाइडरोजन जोड़ी, ग्रुप 15, 16, 17 से नहीं थी, यह 13 ग्रुप की डाइबोरेन से जोड़ी थी, जो लुइस आसेड है, लुइस आसेड से फड़ा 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 रिकॉल करिए, प्रॉपर्टीस कैती ग्रिगनाड की बनता है, RMGX से मगनीशियम डालते हैं, ड्राइ इधर में, फस्ट पॉइंट, सेकंड पॉइंट, स्ट्रॉंग बेस है, थर्ड पॉइंट, पारफुल बेस है, अफकोर्स हो तो ग्रिगनाड उससे एस प्लस निकाल कर रियाक्ट कर जाता है, असेंशली में में बाते हैं आज की थी ये, इसी के साथ, नमशकार, have a great day, enjoy, and may blessings of ग्रिगनाड from heaven fall on you, and may you win over chemistry, have a great time, this is Shishan Mittal from VR Certification Quota, and once again, have a great chemical time, enjoy your day.